दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. भारतवंशी कोई भी कोई भी व्यक्ति जो भारतवंशी है, जिसके पूर्वज पुरखे भारत के रहे हों, दुनिया के किसी भी कोने में हो, अगर वो किसी बड़े ओहदे पर जाता है तो भारत में खुशी मनाई जाती है, काफ़ी जश्नी माहौल हो जाता है। और टेलीविज़न के आज के ज़माने में तो ऐसा लगता है कि जश्न का जैसे लगता है कि फौहारा फूट पड़ा हो। आपको याद होगा दोस्तों कि कमला हैरिस जब अमेरिका की उपराष्ट्रपति चुनी गई थी तब भी ऐसा हुआ था, बिल्कुल वैसा ही जैसा ऋषि सुनक के साथ ऐसा हो रहा है। लेकिन दोनों में एक फर्क है। कमला हैरिस के समय जो खुशी और जश्न का माहौल था वो आज की तरह उतना तूफानी नहीं था, उसमें इतना उन्माद नहीं था जितना इस बार देखा जा रहा है। आ, वैसे भी दोनों में एक तुलना भी की जा सकती है, दोनों में कुछ समानता भी है। कमला हैरिस भी भारत में नहीं पैदा हुई थी, कमला हैरिस कैलिफोर्निया के ऑकलैंड में पैदा हुई थी। ठीक उसी तरह से ऋषि सुनक भी इंडिया या इंडिया के किसी भी हलके में नहीं पैदा हुए, यहाँ तक कि अविभाजित भारत में भी नहीं वो पैदा हुए, वो ब्रिटेन में पैदा हुए। और उनके पिता जो हैं वो तो केन्या में पैदा हुए, उनके दादा दादी जरूर भारत के थे और भारत भी अविभाजित भारत के गुजरांवाले के, गुजरांवाला जो इलाका है जो अब पाकिस्तान में पड़ता है। तो ये जो दोनों का एक, एक दोनों में समानता और दोनों का फर्क भी है। लेकिन हमारे टेलीविज़न के जरिए, सियासी कुछ तंजीमों के जरिए, जो, जो राजनीतिक संगठन है उनके जरिए, और सबसे बड़ी बात जो अफवाहबाज लोग हैं, जो उनके लिए बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे एक उसमें व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी है, इनके जरिए जिस तरह के उन्माद जैसा एक जश्नी माहौल बनाया गया, मैं समझता हूं कि अगर 23 से लेकर और 25 के बीच में देखा जाए तो वो अद्भुत था। ऐसा लग रहा था दिवाली से होड़ ले रहा है। और ऋषि सुनक, दोस्तों हम अपनी बात कहने से पहले आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दें ऋषि सुनक के बारे में कि ऋषि सुनक सितंबर में जो बाजी हार गए थे ब्रिटेन में, वो महज 6 सप्ताह बाद 24 अक्टूबर को वो अचानक जीत गए। और जिन लिज ट्रस ने उन्हें कंजर्वेटिव पार्टी के अंदर चुनाव हराया था और वो प्रधानमंत्री बन गई थी, उनका भी कोई चांस उस समय तक नजर नहीं आ रहा था, लेकिन आ, बोरिस जॉनसन के बाद वो बन गई। उन्होंने ब्रिटेन की बिगड़ती आर्थिक स्थिति को संभालने के नाम पर उसका इतना कबाड़ा किया कि अंततः उन्हें पीएम पद से इस्तीफा देना पड़ा। ब्रिटेन और कंजर्वेटिव पार्टी के इसी संकट के संकट के बीच में दोस्तों एशियाई मूल के ब्रिटिश राजनेता सुनक को प्रधानमंत्री बनने का मौका मिला।
चूंकि उनके पुरखे, जैसा मैंने आपको बताया, दादा दादी अविभाजित भारत के थे, इसलिए भारतीय लोग उन्हें भारतवंशी कहें तो इसमें कोई समस्या तो नहीं है, बिल्कुल नहीं है। और खुशी भी जाहिर होनी चाहिए कि एक भारतवंशी ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बना है, मैं भी खुश हो सकता हूं और खुश हूं। पाकिस्तान के लोग भी खुश हो सकते हैं कि भाई गुजरांवाले से जो लोग गए थे गुजरांवाला से और उनके दादा दादी वहां के थे, तो उनके घर का एक लड़का आज प्रधानमंत्री बना है उस ब्रिटेन का जो 200 साल तक भारत पर राज किया और विभाजित और विभाजित भारत पर और विभाजित करके यहाँ से गए विभाजन के साथ, तो इसमें कोई मुझे दिक्कत नहीं नजर आती। पर वाया केन्या ब्रिटेन जा बसे सुनक जो था साहब थे, उनके जो ब्रिटिश, उनके जो पुरखे थे और उनके जो पिता थे, खासकर उनके पिता माँ, तो वो एक ब्रिटिश नागरिक हैं जिनका जन्म ही नहीं, लालन पालन आज सब कुछ सब कुछ ब्रिटेन में हुआ है, जहाँ तक आई मीन ऋषि सुनक का मामला है। तो ये जो पहलू है, मैं समझता हूँ कि अगर आप, हमें जहाँ तक याद आ रहा है कि 1966 में केनिया से ब्रिटेन उनके माँ पिता आए थे और 1980 में सुनक का जन्म हुआ, तो फिर वो अमेरिका भी गए पढ़ाई लिखाई के लिए। हालांकि वो अगर आ, आ, देखा जाए तो ब्रिटेन की जो प्राइमरी एजुकेशन है या मध्य जो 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 माध्यमिक शिक्षा है बहुत ही शानदार है और पब्लिक स्कूल हैं। पब्लिक स्कूल उनको सरकारी स्कूलों को कहा जाता है ब्रिटेन में। ऐसे कई सरकारी स्कूलों में मैं स्वयं देखा हूँ ब्रिटेन के, बहुत अच्छी पढ़ाई होती है। लेकिन आप सोचिए कि वो कितने अमीर घर में थे, अमीर अमीर घर के थे कि उनकी शिक्षा दीक्षा भी प्राइवेट स्कूलों में होती थी। प्राइवेट स्कूल जो ब्रिटेन के थे और जो बहुत पैसा जहां खर्च होता है, बहुत ज़्यादा फीस होती है। और एक और पहलू उनके बारे में है कि उनकी शादी ज़रूर एक भारतीय उद्योगपति और इन्फोसिस के जो सह संस्थापक हैं एन आर नारायण मूर्ति साहब, उनकी अरबपति बेटी अक्षता से हुई है। वो एक हिंदू धर्मावलंबी हैं। ये सब बात सही है अपनी जगह। सुनक जैसे एक अश्वेत और एशियाई मूल के मूल के 42 वर्षीय ब्रिटिश राजनेता का पीएम बनना ब्रिटेन के 200 साल के इतिहास की बड़ी घटना है। ये भी एक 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 ऐसी चीज़ है जिसको हम जिस पर हम गर्व कर सकते हैं, क्योंकि बी पीएम बनने वाले वो पहले अश्वेत हैं। इसके अलावा दोस्तों हमारे जो जो एक आम जो एक खुशी होती है कि चलो जी अपने इलाके का कोई बना कि अमुक देश में गया, कोई बहुत अच्छा होटल भी खोलता है, कोई बहुत अच्छा फुटबॉलर भी होता है, तब भी हम कई बार खुश होते हैं कि चलो हमारे देश या हमारे आ, हमारे इलाके का आदमी है, उसके पुरखे हमारे इलाके के थे, ऐसा भी होता है।
हमने देखा है कि न्यूजीलैंड और वेस्ट इंडीज़ की टीमों में कई ऐसे लोग खेला करते थे जिनके पूर्व, पूर्वज हमारे देश के थे और यहाँ से गए थे, तो भी हमको याद करते थे कि अरे उनके दादा परदादा तो भारत से गए थे। मॉरिशस में या दूसरे और मुल्कों में भी ऐसा होता है कि वहाँ कोई बड़े ओहदे पर जाता है तो भी हम बताते या घाते नहीं कि वो हमारे हैं। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहाँ है? दिक्कत तब है जब हमारे हिंदी भाषी समाज में खासकर उसके बड़े हिस्से में सुनक के ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बनने के साथ अजीबो गरीब सनक दिखाई दी और 23 से 25 तक खास तौर पे इसे कुछ सियासी संगठन, जैसा कि मैंने पहले कहा कि अंदर अंदर ही ऐसा लगता था कि भारतीय मीडिया इंडस्ट्री ने और कुछ सियासी तंजीमों ने मिलकर इसको बहुत बढ़ाया और टीवी चैनलों ने सुनक के पीएम बनने पर यहाँ इस तरह का तूफान खड़ा करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। इस दौरान दोस्तों टीवी चैनलों और कुछ अखबारों ने क्या-क्या किया और क्या-क्या कहा, संक्षेप में सुनिए। मैं, मैं कुछ चीज़ें आपको याद दिला दूं ताकि आपको लगे कि वाकई ये कितनी आश्चर्यजनक बात है। अब जैसे न्यूज़ चैनलों ने कुछ ब्रेकिंग न्यूज़ चलाई, उसमें एक ब्रेकिंग न्यूज़ है, इंग्लैंड में अब शुरू होगा ऋषि राज। क्या है भाई? इंग्लैंड में शुरू होगा अब ऋषि राज। दूसरा क्या है? ब्रिटेन में कायम हुआ ऋषि का राज। अब तीसरा देखिए, एक अंग्रेजी चैनल पर cow worshipper, cow worshipper is new British PM, यानी एक गाय पूजक ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बना। Cow worshipper is new British PM, ये एक बड़े अंग्रेजी चैनल की हेडलाइन है। और दोस्तों दो चैनलों ने तो कमाल किया, दो चैनलों ने अंग्रेजी के चलाया। पहले एक, एक ने चलाया कि month after UK table temple attack, यानी month after UK temple attack a cow worshipper is now British PM, यानी एक मंदिर पर हमले के एक महीने के बाद ब्रिटेन में एक गोपालक या गो गोपूजक, सॉरी गोपूजक प्रधानमंत्री बना। इसके अलावा जितने हिंदी के चैनल हैं सबका फोकस इस बात पर था कि गीता लेकर शपथ लेने वाले सुनक साहब जो हैं वो पीएम बने। तो 24 से 23 से 25 के बीच में, खासकर 24 से 25 के बीच में चैनलों में सुनक और उनकी बीबी यानी उनकी बेगम साहिबा अक्षता की ये तस्वीरें प्रदर्शित की गईं, जिनमें वो आई मीन कहीं किसी मंदिर में, किसी गौशाला में या किसी खाली जगह जहां पर गौशाला गायें रखी हों, वहाँ पर वो किसी जगह जा रहे हैं, मंदिर में आरती उतार रहे हैं, किसी गाय के माथे को सहला रहे हैं, जिसको बताया जा रहा है कि पूजा कर रहे हैं, चलो मान लिया पूजा ही कर रहे थे, तो इसकी तस्वीरें लगातार टीवी चैनलों पर दिखाई जाने लगी। रंगोली बना रहे हैं सुनक साहब दिवाली में, ये सब भी। अब इसका क्या मकसद था, मैं समझना चाहता हूं कि उनकी आर्थिक नीतियों के बारे में, उनकी सोशल पॉलिसी के बारे में, उनकी इमिग्रेशन पॉलिसी के बारे में, उनकी और कुछ उपलब्धियों के बारे में, उनकी पढ़ाई लिखाई के बारे में, उनकी अमीरी के बारे में, ये सब दिखाने के बजाय ये चीज़ें जो दिखाई जाती रहीं लगातार, उनका क्या मतलब है? मेरा सवाल है, क्या सुनक साहब अपनी इन्हीं गतिविधियों के कारण ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने? क्या वो गाय के माथे को सहलाने के कारण, क्या वो गाय की पूजा करने के कारण, क्या वो रंगोली बनाने के कारण, क्या वो इसलिए कि वो हिंदू हैं या कि वो प्रैक्टिसिंग हिंदू हैं, या वो पुजारी हैं, या वो अपने हाथ में लाल धागा बांधते हैं जिसको काफी प्रदर्शित किया गया, जिसकी चर्चा भी की गई, माला पहनते हैं, इन चीजों के कारण क्या वो प्रधानमंत्री बने हैं ब्रिटेन के? तो हमारे चैनलों का ध्यान इन्हीं चीजों पर क्यों था? मैं ये समझ नहीं पा रहा हूं कि क्या वो हमारे देश के अतिशक्तिमान जो माननीय प्रधानमंत्री मोदी हैं, क्या उनकी तरह सुनक साहब भी अपने देश के विभिन्न हलकों के मौजूद जो मंदिर हैं, क्या वहां जाकर अक्सर वो जाकर के पूजा कराते रहते हैं, पूजा करते रहते हैं, और पूजा करते समय पूजा कम करें या न अधिक करें, लेकिन क्या वो वहां फोटोग्राफी कराते रहते हैं? क्या तीन-तीन कैमरे उनके लिए लगे रहते हैं? क्या वो तस्वीरें ब्रिटिश मीडिया में ऐसे छाई रहती हैं जैसे भारत की मीडिया में अपने माननीय प्रधानमंत्री की जो तस्वीरें हैं, जो उनके चित्र हैं, रंग बिरंगे चित्र, वो यहाँ के जो उपासना स्थल हैं वहाँ जाने पर जिस तरह छाए रहते हैं। हम क्या दिखाना चाहते हैं? हम ब्रिटेन के बारे में क्या अपने भावों को इम्पोज करना चाहते हैं ब्रिटेन पर? तो ऐसी चीज़ों को मैं समझ नहीं पाया कि ऐसी चीज़ों को सुबह से रात तक दिखाने के पीछे हिंदी अंग्रेजी चैनलों का क्या पर्पज रहा। निस्संदेह दोस्तों, इनमें किसी की वजह से सुनक यानी ऋषि सुनक ब्रिटेन के पीएम नहीं बने हैं। जैसा मैंने पहले कहा दोस्तों कि वो ब्रिटेन के भयावह आर्थिक संकट और कंजर्वेटिव पार्टी के जो अंदरूनी अंदरूनी राजनीतिक संकट हैं उनके चलते पीएम बने हैं। क्योंकि वो ब्रिटेन के एक बहुत अमीर परिवार के मालिक हैं जिसकी संपदा देश के राजा से भी बहुत ज्यादा है, किंग चार्ल्स उनसे भी ज्यादा है। पति पत्नी की साझा संपत्ति 730 मिलियन पाउंड से भी ज्यादा बताई गई है।
130 मिलियन पाउंड से भी ज़्यादा बताई गई है। अगर मैं इसको भारतीय रुपए में कैलकुलेट करूं तो संभवतः छः या सात हज़ार करोड़ के आसपास ये पहुंचता है, अगर मैं आ, मेरा कैलकुलेशन अगर ठीक है तो। तो उनकी पत्नी पर दोस्तों एक समय टैक्स बचाने का तरह तरह का रास्ता खोजने का भी आरोप लगा था। अक्षता अभी तक ब्रिटिश नागरिक संभवतः नहीं है। सुनक को ब्रिटेन में रहने वाले किसी आम भारतवंशी या एशियाई की तरह नहीं देखा जाना चाहिए। कैसे आप देख सकते हैं कि वो एक आम भारतवंशी की तरह हैं या एक आम एशियाई की तरह हैं? वो ब्रिटेन के बहुत बड़े अमीर हैं और अमीरों में शुमार होते हैं। एक लिस्ट बनी थी कभी जो वहाँ के बहुत अमीर लोगों के बारे में थी, तो उसमें वो 222वें नंबर पर आए थे, 222वें नंबर पर। तो ब्रिटेन के बेहद महंगे प्राइवेट स्कूलों से निकलकर उच्च स्तरीय विश्वविद्यालयों में पढ़े हैं और ऐसे लोग, ऐसे व्यक्ति जो कंजर्वेटिव जमात और देश के कारपोरेट हाउसेज में, इसीलिए उन ऐसे लोगों की बहुत अच्छी पहुंच होती है। जब देश कोविड 19 का संक्रमण जूझ रहा था, उससे जूझ रहा था, तब भी सुनक साहब जो हैं वो बोरिस जॉनसन की सरकार में वित्त मंत्री थे। बहुत बड़ा वो मंत्रालय है, बहुत बड़ी बड़ी जिम्मेदारी उन पर थी और उस दौरान उनके कुछ कामों को ब्रिटिश मीडिया में सराहा भी गया था। शायद इन सब फैक्टर्स ने मिलकर लिज ट्रस के बाद उन्हें पीएम बनने का मौका दिया। और दोस्तों आखिरी बात कि सुनक को ब्रिटिश कंजर्वेटिव पार्टी ने पीएम बनाया है और समाज ने उनको स्वीकार किया है। ब्रिटिश समाज ने उनकी नस्ल या उनके रंग या उनके धर्म या उनके पुरखों के देश को लेकर ब्रिटिश समाज में कहीं भी कुछ आवाजें नहीं सुनी गई, कहीं भी नहीं। ये तो महानता ब्रिटिश समाज की है, ये ब्रिटिश समाज की महानता है, ये उसकी डेमोक्रेसी का कमाल है। अगर भारतीय मीडिया सुनक के बनने का जश्न मनाता है या मना तो मनाए, मनाना चाहिए उसको, लेकिन दोस्तों ब्रिटिश समाज उसकी डेमोक्रेसी और राजनीतिक दलों के अंदर की जो लोकतांत्रिकता है पहले उसको सलाम करना चाहिए। ब्रिटिश समाज को वाकई सलाम करना चाहिए। ब्रिटिश समाज को आप सलाम कीजिए पहले, और तब उनके गा, गाय पालक होने या गो पूजक होने की तस्वीर दिखाइए। क्या ब्रिटिश मीडिया, क्या indian media ब्रिटेन के इस समाज को, ब्रिटेन की इस डेमोक्रेसी को, उसके रंग को दिखाना चाहेगा? सुनक के पीएम बनने में भारत का या उनके भारतवंशी होने का भला क्या योगदान है?
दोस्तों, सच पूछिए तो फिलहाल सुनक साहब कंजर्वेटिव्स की आखिरी आस हैं। कंजर्वेटिव पार्टी की वो आखिरी आस हैं, आखिरी। जितनी उनसे अपेक्षा है उससे ज्यादा भारी उनकी चुनौतियां हैं। अगर वो थैचर मार्ग पर चलते हुए बोरिस जॉनसन या लिज ट्रस की तरह नियो लिबरल आर्थिकी की रोशनी में जनता पर बोझ और सामाजिक कल्याणकारी योजनाओं में कटौती करते हुए औद्योगिक, व्यापारिक, वित्तीय कारोबार में बढ़ोतरी का रास्ता अपनाते हैं तो उनकी मुश्किलें निश्चय ही उनका पीछा नहीं छोड़ेंगी। अगर वो संतुलन कायम करते हैं और अमीरों के घेरे से बाहर आकर काम करते हैं तो शायद वो कामयाब भी हो सकते हैं। दोस्तों, अपनी बात खत्म करने से पहले मैं एक बार फिर इंडियन मेन स्ट्रीम मीडिया और अपने समाज से उठते सवालों से रूबरू होना चाहता हूं और आपको भी रूबरू करना चाहता हूं। जो लोग आप आज की तारीख में आप, आप ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के या उनकी धर्मपत्नी के धार्मिक होने पर, गाय पूजक होने पर, प्रैक्टिसिंग हिंदू होने पर गर्व से आघा रहे हैं कि देखिए ब्रिटेन में ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कितना धार्मिक है, कैसा शानदार हिंदू है। अब आप कल्पना कीजिए, सोचिए कि उन्हीं लोगों में से एक जमात ऐसी है, एक सेक्शन ऐसा है जो अपने देश में जिस तरह ऋषि सुनाक ब्रिटेन में माइनॉरिटी कम्युनिटी से आते हैं, वैसे ही भारत में जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग हैं उनको ये जो छोटा सेक्शन है जो ऋषि सुनाक पर अघा रहा है कि वो कितने शानदार हिंदू हैं, अपने मुल्क में यहाँ की माइनॉरिटीज़ को वो किसी मैदान में, किसी मॉल में या किसी पंचायत घर में किसी भी कोने में नमाज पढ़ने की भी छूट नहीं देना चाहता। किसी माइनॉरिटी कम्युनिटी के व्यक्ति का नमाज पढ़ना भी उसे सहन नहीं होता। तो अपने मुल्क में जो लोग आज अघा रहे हैं, उनके प्रैक्टिसिंग हिंदू, उनके उपासक होने पर उन्हें अपने बारे में भी सोचना चाहिए, अपनी गिरेबां में भी झांकना चाहिए कि हम कैसा देश बना रहे हैं और ब्रिटेन ने कैसा देश बनाया है या यूरोप के और मुल्कों ने कैसा देश बनाया है। और दोस्तों, जिस तरह की लोकतांत्रिकता, जिस तरह का सेकुलर और इंक्लूसिव समाज, एक हद तक, एक हद तक इंक्लूसिव, मैं कंपैरिजन में बोल रहा हूं, यूरोप के तमाम मुल्क, कई अनेक मुल्कों ने बनाया है, इंक्लूडिंग ब्रिटेन, हम वहाँ के पॉलिटिशियन के बारे में, वहाँ के कामयाब भारतवंशियों के बारे में इतनी सारी बातें कर रहे हैं। और दोस्तों, तीन करोड़ भारतवंशी, तीन करोड़ याद रखिएगा, दुनिया के अनेक मुल्कों में फैले हुए हैं, तीन करोड़। और इनमें कम से कम तीन लाख तो ज़रूर ऐसे होंगे जो बहुत बड़े अमीर होंगे, बड़े पदों पर होंगे। गूगल से लेकर के और अनेक दुनिया के बड़े बड़े जो बिज़नेस हाउसेज हैं, उनमें बड़े पदों पर हैं, पॉलिटिशियंस भी हैं, अनेक भारतवंशी। तो हम उन पर इतना गर्व करते हैं। हमारे देश के जो अमीरों के बेटे बेटियाँ हैं, वो ऐसे कामयाब मुल्कों में जहाँ डेमोक्रेसी बेहतर है, जहाँ सेकुलरिज्म बेहतर है, जहाँ जात पात नहीं है, जहाँ वर्ण नहीं है और जहाँ कट्टरता नहीं है, वहाँ जब ये लड़के जाते हैं, भारत के नौजवान जाते हैं, तो खुश होते हैं, मस्ती मारते हैं, ज़िंदगी का जश्न मनाते हैं। उनको लगता है कि कितनी फ्रीडम उनको है। लेकिन उन्हीं के माता पिता इस देश में कट्टरता से, जातिवाद से, वर्णवाद से और जो एक अजीब तरह की, एक अजीब तरह की जो दिमागी उलझन है या दिमागी गुलामी, राहुल सांकृत्यायन ने इसको दिमागी गुलामी कहा था, तो उस दिमागी गुलामी में किस तरह भारत के सेकुलरिज्म को नष्ट करना चाहते हैं, यहाँ कट्टरता का राज कायम करना चाहते हैं। तो हमारे देश में जो डेमोक्रेसी है, जो सेकुलरिज्म है, जो समावेशी समाज है, समानता का जो एक काफी हद तक एक, एक व्यापक समाज का निर्माण जिस तरह हो सकता है, उस प्रक्रिया को थाम कर हम दूसरे मुल्कों में अगर कोई भारतवंशी कामयाब होता है तो हम उसका जश्न मनाते हैं, लेकिन अपने मुल्क को वैसा बनाना ही नहीं चाहते जहाँ एक माइनॉरिटी कम्युनिटी के आदमी को भी लोग हाथों हाथ उठाएँ अगर उसमें कोई दम है या उसमें कोई क्षमता है। तो दोस्तों आज बस इतना ही, और बिल्कुल अंत में कि बेगानी शादी में अब्दा अब्दुल्ला दीवाना, ये बहुत पुरानी कहावत है, लेकिन हम तो कहते हैं कि आप बिल्कुल दीवाना होइए, लेकिन दीवानगी लायक माहौल अपने मुल्क में भी बनाइए। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।